दोस्तों स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों चलिए Bihar के तमाम बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। बड़ी खबर, स्मार्ट सिटी मिशन के तहत शहर में 42 स्थानों पर ई टॉयलेट मेगा स्क्रीन संचालन के लिए निविदा जारी। थ्री पेंटिंग परियोजना से बढ़ेगी शहर की खूबसूरती। जी हाँ, पटना स्मार्ट सिटी लिमिटेड द्वारा शहर वासियों को स्मार्ट टॉयलेट की सुविधा प्रदान की जाएगी। परियोजना के अंतर्गत कुल बयालीस ई टॉयलेट बनाए जाएंगे। शौचालय की स्वच्छता सुनिश्चित करने के लिए ऑटोमेटिक फ्लश की व्यवस्था की जाएगी। इसके माध्यम से नियमित अंतराल पर टॉयलेट की सफाई स्वतः होती रहेगी। स्मार्ट टॉयलेट में हर समय पावर बैकअप रहेगा। परियोजना के लिए पीएससीएल द्वारा निविदा 29 मई 2021 को प्रकाशित की जाएगी। इसके अलावा पटना स्मार्ट सिटी मिशन के अंतर्गत शहर के 14 स्थानों पर विशेष थ्री पेंटिंग एवं 8 स्थानों पर कलाकृतियों का अधिष्ठापन किया जाएगा। विभिन्न थीम पर विशाल का चित्रकारी एवं कलाकृतियों के माध्यम से शहरवासियों को स्वच्छता, कबाड़ से जुगाड़, महिला सशक्तिकरण, पर्यावरण संरक्षण के प्रति जागरूक किया जाएगा। दूसरी ओर गांधी मैदान अवस्थित गांधी मूर्ति के पास विशाल का मेगा स्क्रीन पर फिल्म, डॉक्यूमेंट्री, विभिन्न स्पोर्ट मैच का प्रसारण एवं सभी शो का प्रबंध विशेष इवेंट मैनेजमेंट एजेंसी के माध्यम से किया जाएगा। इस कार्य के लिए पीएससीएल द्वारा सोमवार को निविदा जारी कर दिया गया है। करीब 9 करोड़ की लागत से परियोजना के लिए screen, sound system, control room आदि की व्यवस्था की गई है। अगली बड़ी खबर, कोरोना से परिजनों की मृत्यु के बाद बच्चों की मदद करेगा दधीचि देहदान समिति, हर माह मिलेंगे पाँच सौ रुपये। जी हाँ, पूर्व उप मुख्यमंत्री, सांसद तथा दधीचि देहदान समिति के संरक्षक सुशील कुमार मोदी व समिति के महासचिव पद्मश्री विमल जैन ने बताया कि जिन परिवार के कमाने वाले सदस्यों की मृत्यु कोरोना से हो गई है, उनके बच्चों की शिक्षा और भरण पोषण के लिए समिति प्रति माह पाँच सौ पाँच सौ रुपये की मदद की व्यवस्था करेगी। ऐसे एक हजार बच्चों की मदद के लिए समिति पाँच सौ दानदाता परिवारों को तैयार करेगी, जो बच्चों को मदद के लिए सालाना बारह हजार रुपये का खर्च वहन करे। साथ ही उन्होंने कहा कि कोरोना जैसे भीषण महामारी में जो व्यक्ति या परिवार सुरक्षित है, वे अपने को सौभाग्य वाले समझे और पीड़ित परिवारों के बच्चों की मदद के लिए आगे आए। बड़ी खबर, जन्म और मृत्यु प्रमाण पत्र के लिए पटना नगर निगम ने बदली व्यवस्था, अब एक जून से लागू होगा यह नियम। जी हाँ, पटना नगर निगम की तरफ से जारी किए जाने वाले जन्म और मृत्यु प्रमाण पत्र को लेकर व्यवस्था अब एक जून के बाद बदल जाएगी। मौजूदा व्यवस्था से अलग एक जून से निगम अंचल कार्यालय में ही उप निबंधन के जन्म और मृत्यु प्रमाण पत्र जारी होंगे। इस संबंध में नगर आयुक्त हिमांशु शर्मा ने आदेश जारी कर दिया है। निगम के हर अंचल कार्यालय के कार्यपालक पदाधिकारी को उप निबंधक नियुक्त किया गया है। नए जन्म और मृत्यु प्रमाण पत्र के लिए अब निगम के रजिस्ट्रार के हस्ताक्षर की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। साथ ही आपको बता दें कि ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरीके से दिए गए जन्म और मृत्यु प्रमाण पत्र के लिए आवेदन का निपटारा अंचल कार्यालय से होगा। अगर नया जन्म और मृत्यु प्रमाण पत्र जारी करने में देरी हुई तो इसके लिए उपनिबंधक ही जिम्मेदार माने जाएंगे। सामान्य स्थिति में दो से तीन दिन का समय लगता है, जिसमें एक दिन का वक्त संबंधित अंचल से हस्ताक्षर करने के लिए मुख्यालय जाने में चला जाता था। अब यह समय बचेगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पटना नगर निगम के इस नए फैसले के बाद अब लोगों को एक से दो दिन में ही जन्म और मृत्यु प्रमाण पत्र मिल जाएगा। बड़ी खबर, तीन विषयों के अंक को आधार बनाकर सीबीएसई देगी अतिरिक्त सब्जेक्ट में नंबर, जाने दसवीं के रिजल्ट को लेकर तैयार फॉर्मूला। जी हाँ, सीबीएसई ने दसवीं के रिजल्ट में अतिरिक्त विषयों के अंक का फॉर्मूला तैयार कर लिया है। अब तीन मुख्य विषयों में हासिल अंक के हिसाब से ही अतिरिक्त विषयों के अंक निर्धारित किए जाएंगे। मुख्य विषयों में गणित, विज्ञान और सामाजिक विज्ञान में हासिल किए गए अंकों के आधार पर ही बोर्ड अब अतिरिक्त अंक देगी। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार जिन छात्रों ने दसवीं में अतिरिक्त विषय लिया है उनके नंबर अब मुख्य विषयों में शामिल गणित, विज्ञान और सामाजिक विज्ञान में आए अंक ही तय करेंगे। बोर्ड ने सभी स्कूल को इस बारे में निर्देश जारी कर दिया है। बता दें कि बोर्ड ने दसवीं के छात्रों को सात विषय लेने का विकल्प दिया था, जिसमें मुख्य पांच विषय शामिल थे, जबकि दो अतिरिक्त विषय लेने का भी प्रावधान था। देश में कोरोना को लेकर 30 जून तक रहेगी सख्ती, केंद्रीय गृह मंत्रालय ने सभी राज्य सरकार को दिया यह निर्देश। जी हां, देश में कोरोना की दूसरी लहर को लेकर इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने सभी राज्यों को निर्देश दिया है कि वह 30 जून तक कोरोना की मौजूदा गाइडलाइन को जारी रखे। केंद्रीय गृह सचिव अजय कुमार भल्ला ने सभी राज्यों के मुख्य सचिवों को पत्र लिखकर कहा है कि 30 जून तक मौजूदा गाइडलाइन को लागू रखना होगा। केंद्रीय गृह सचिव अजय भल्ला ने कहा कि पिछले कुछ दिनों में यह देखा गया है कि कोरोना वायरस कमी आई है, लेकिन फिलहाल हालात ऐसे नहीं है कि नरमी बरती जाए और ऐसे में सख्त निगरानी की आवश्यकता है। केंद्रीय गृह मंत्रालय की तरफ से 25 अप्रैल को जो गाइडलाइन जारी की गई थी उसे ही आगे 30 जून तक लागू रखने को कहा गया है। इसके अलावा पत्र में कहा गया है कि राज्यों को कंटेनमेंट जोन की सीमा तय करने का अधिकार होगा। राज्यों में चल रहे लॉकडाउन को बढ़ाने या घटाने या फिर उसमें कोई ढील दिए जाने के पूरे अधिकार भी राज्यों को ही दिए गए हैं। अब यह राज्यों को तय करना होगा कि वह अपने राज्य में चल रहे लॉकडाउन में कोई ढील देना चाहते हैं या नहीं। बड़ी खबर, अब एक फोन पर आपके घर पहुंच जाएगा जालो आम और लीची। सरकार शुरू करने जा रही है डोर टू डोर डिलीवरी। जी हाँ, अब एक फोन पर आपके घर पहुंच जाएगा जर्दालू आम और लीची। बागवानी करने वाले किसानों को मुनाफा और आम उपभोक्ताओं को घर बैठे फलों का स्वाद मिलने जा रहा है। लॉकडाउन में लोग शाही लीची और जर्दालू आम का स्वाद ले सके, इसके लिए कृषि विभाग दोनों फलों को डोर उपलब्ध कराने जा रहा है। उड़ान देहात और बिग बास्केट को जोड़ रहा है। अब इसके जरिए उपभोक्ताओं को ताजा एवं उच्च गुणवत्ता युक्त उत्पाद उनके घर पर ही उपलब्ध हो सकेंगे। Bihar राज्य औद्यानिक उत्पाद विकास योजना के अंतर्गत पंद्रह महत्वपूर्ण उद्यानिक फसलों को उत्पाद से लेकर बाजार तक की व्यवस्था की जा रहा है। इस योजना में 22 जिलों में 23 किसान उत्पादक कंपनियों का गठन किया गया है। बड़ी खबर, Bihar में दो दशमलव दस फीसदी हुई कोरोना संक्रमण दर, पिछले 24 घंटे में मिले पच्चीस सौ अड़सठ नए संक्रमित, रिकवरी रेट बढ़ा। जी हाँ, Bihar में कोरोना वायरस के मामलों में लगातार कमी आ रही है। पिछले 24 घंटे में पच्चीस सौ अट्ठाईस नए कोरोना संक्रमित मरीज की पहचान हुई है। एक दिन पूर्व 2603 नए कोरोना संक्रमित की पहचान हुई थी। पिछले 24 घंटे में 35 कम नए कोरोना सामने आए हैं। हालांकि कोरोना संक्रमण दर में जीरो दशमलव तेरह फीसदी की वृद्धि हो गई है। एक दिन पूर्व राज्य में कोरोना संक्रमण की दर एक दशमलव संतानवे फीसदी थी, जबकि आज यह बढ़कर दो दशमलव दस फीसदी हो गई है। साथ ही आपको बता दें कि पटना में सर्वाधिक तीन सौ उनहत्तर नए कोरोना संक्रमित मरीज की पहचान की गई है। पटना सहित नौ जिलों में कोरोना के सौ से अधिक नए संक्रमित मरीज की पहचान की गई है। अररिया में एक सौ ग्यारह, Begusarai में एक सौ छत्तीस, गोपालगंज में एक सौ सत्तावन, Kishanganj में एक सौ अठारह, मुजफ्फरपुर में एक सौ अट्ठाईस, समस्तीपुर में एक सौ इक्कीस, सुपौल में एक सौ आठ और वैशाली में एक सौ सात नए कोरोना संक्रमित मरीज की पहचान की गई है। अगली बड़ी खबर, Bihar पहुंचा यास तूफान, बांका जमुई से एंट्री, पटना समेत चौंतीस जिलों में तेज बारिश शुरू। मौसम विभाग ने कहा यास कमजोर हुआ लेकिन अगले 48 घंटे तक असर रहेगा। जी हाँ, तूफान यास पश्चिम बंगाल और ओडिशा से होते हुए कल शाम Bihar पहुंच गया है। राज्य के बांका जमुई जिले से तूफान की एंट्री हुई है। कल दोपहर बाद चक्रवात के कारण मौसम में बड़ा असर हुआ है। पटना, पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, सारण और सिवान समेत चौंतीस जिलों में मध्यम और तेज बारिश हो रही है। पटना स्थित मौसम विज्ञान केंद्र का कहना है कि Bihar पहुंचते पहुंचते यास कमजोर पड़ गया है, फिर भी अगले 48 घंटे तक इसका प्रभाव पूरे राज्य में बना रहेगा। आगे उन्होंने कहा कि दक्षिणी Bihar के रास्ते प्रवेश करने की वजह से उधर के जिलों में तेज बारिश होगी, लेकिन बाकी हिस्सों में हल्की से मध्यम बारिश होगी। साथ ही उन्होंने बताया कि यास का असर चार दिनों तक पूरी तरह रहेगा। इस दौरान 160 मिलीमीटर बारिश होने की संभावना है। यास के प्रभाव से 27 मई से तापमान में गिरावट होनी शुरू हो गई है, जो 1 जून तक जारी रहेगी। बड़ी खबर, पटना एम्स में 2 से 18 साल के बच्चों पर आज से शुरू होगा वैक्सीन ट्रायल। जी हाँ, एम्स पटना में बच्चों पर वैक्सीन का ट्रायल शुक्रवार से शुरू होगा। इस ट्रायल में 2 साल से 18 साल तक के बच्चे भाग ले सकते हैं। यहाँ बच्चों को कोवैक्सीन का डोज लगेगा, दूसरा डोज पहले के 4 सप्ताह बाद लगेगा। कोरोना संक्रमित हो चुके तथा एंटीबॉडी विकसित हो चुके बच्चों को यह डोज नहीं लगेगा। साथ ही आपको बता दें कि इसके लिए ट्रायल में आने वाले सभी बच्चों का आरटीपीसीआर और एंटीबॉडी भी जाँच की जाएगी। बताया कि ट्रायल में शामिल बच्चों को सात सौ रुपये प्रोत्साहन राशि व प्रमाण पत्र भी दिया जाएगा। साथ ही उन्होंने बताया कि शुक्रवार को पूरे देश में बच्चों पर वैक्सीन का ट्रायल शुरू हो रहा है। देश में 525 बच्चों पर इस ट्रायल होगा। इसमें पटना एम्स में 80 बच्चों पर ट्रायल होगा। ट्रायल में भाग लेने के इच्छुक लोग मोबाइल नंबर nine four seven one four zero double eight three two पर कॉल कर सकते हैं। और अंत की बड़ी खबर, ग्रामीण डाक सेवकों की भर्ती की 1940 पदों के लिए आवेदन की तिथि बढ़ी, अभ्यर्थी अब 29 मई तक कर सकते हैं आवेदन। जी हां, यदि अब तक आपने ग्रामीण डाक सेवक के लिए आवेदन नहीं किया है तो अब कर सकते हैं, क्योंकि भारतीय डाक ने Bihar सर्किल में 1940 ग्रामीण डाक सेवकों की भर्ती की आवेदन की आखिरी तारीख बढ़ा दी है। इसके लिए अब अभ्यर्थी 29 मई तक आवेदन कर सकते हैं। पहले आवेदन की तिथि 26 मई थी। आवेदन भरने की तिथि वैसे अभ्यर्थियों के लिए बढ़ाई गई थी जिन्होंने पहले रजिस्ट्रेशन करने के साथ फीस का भुगतान कर दिया था, लेकिन फाइनल एप्लीकेशन जमा नहीं किया है। इससे संबंधित जानकारी एक दिन पहले डाक विभाग ने जीडीएस भर्ती पोर्टल पर दी है। जानकारी लेने के लिए आप उनके ऑफिशियल वेबसाइट www.appost.in पर जाकर ऑनलाइन जानकारी ले सकते हैं।